Hello friends, welcome back to my YouTube channel Queen of Wands Tarot Reading 369 Universe Calling. तो आज हम बात करेंगे सुशांत सिंह राजपूत के बारे में और मुझे आप लोगों ने कई कई लोगों ने ये सवाल पूछा है कि आप ये पता करिए कि जो हत्यारे थे वो कहाँ से निकल के भागे थे। तो मैं आज इसी सवाल का जवाब ढूंढूंगी और आप लोग प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। एक रेड कलर का बॉक्स है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो एक बेल आएगी और बेल के नेक्स्ट जो है ऑल का ऑप्शन आएगा, आप उस पर ज़रूर क्लिक करिएगा क्योंकि जब आप उस पर क्लिक करेंगे तभी आपको मेरी सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आएंगे। ठीक है, तो आप प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरा एक बैकअप चैनल है, वो उसकी डिटेल्स मैं इसमें नाम लिख कर दूंगी उसका, तो आप वीडियो देखने के बाद उस पर जाना और उसको भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि कुछ प्रॉब्लम्स मैं फेस करती हूँ वीडियोस अपलोड करने में और हो सकता है कि ये चैनल मेरा कभी कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए मैंने एक बैकअप चैनल उसे बनाया है। तो उसकी डिटेल्स मैं दूंगी और लास्ट में मैं उसका नाम भी बताऊंगी उस चैनल का, तो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए जानते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत के जो हत्यारे थे वो कहाँ से निकल के गए थे। क्या वो भीड़ में शामिल हो गए थे? क्या वो हमारी आंखों के सामने से ही निकल के चले गए और हम लोगों को पता ही नहीं चला? तो चलिए जानते हैं हम कि सुशांत सिंह राजपूत के जो हत्यारे थे उन्होंने एग्जिट कहाँ से किया। एंट्री तो उन्होंने की होगी ऑब्वियसली, लेकिन उन्होंने एग्जिट कहाँ से किया, निकले कहाँ से थे वो लोग? हत्या करने के बाद वो लोग वहां से निकल के कैसे गए थे? हो सकता है ये कड़ियां जोड़ने के बाद हम उन हत्यारों तक पहुंच सके tarot कार्ड के माध्यम से। तो चलिए जानते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत के जो हत्यारे थे वो कहाँ से निकल के गए थे, कहाँ से उन्होंने एग्जिट किया था। कहीं से भी एग्जिट कर सकते हैं वो, तो ये जानना है कि कहाँ से निकल के गए थे उनके हत्यारे, एग्जिट कैसे किया था क्राइम सीन से। Lobster of Nostradamus, please give me the answers, please give me the answers, please give me the answers, please tell me from where did the murderers left the crime scene? From where the murderers left the crime scene? Please tell me, Lobster of Nostradamus. Please give me the answer. One final card. One final card, please. One final card. The burning tower is there. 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 Why? Why am I seeing this burning tower here? Why am I seeing this burning tower here?
आग की लपटें इस बिल्डिंग से हर जगह से निकल रही हैं, हर जगह से निकल रही हैं। आप देख रहे हैं, ये एंट्री है, एंट्री से भी निकले हैं ये लोग, खिड़कियों से भी छुप के निकले हैं और छत पे भी भागे हैं। मतलब ये कि जो क्रिमिनल्स थे वो एक रास्ते से नहीं गए हैं, एक साथ नहीं गए हैं, वो अलग अलग जगह से निकले हैं। मतलब जो आपने शोले का एक डायलॉग सुना है, आधे इधर जाओ आधे उधर जाओ, कुछ कुछ वही इन्होंने फॉलो किया है यहाँ पे। ये बहुत स्ट्रेटेजी से गए और स्ट्रेटेजी से ये देख रहे हैं फायर जो है ये खिड़कियों से भी निकल रही है फायर, ये छत पे, छत पे भी है, ये एंट्री गेट पे भी है, and you never know side में भी यहाँ देखिए, और शायद बैक साइड में भी गेट होगा। चलिए मैं अभी और अच्छे से इसको बताती हूँ आपको सारे कार्ड्स को देख करके। तो अगर हम बात करें इसकी पूरे की, तो मैं यहाँ पे ये समझती हूँ कि अलग-अलग जगह से जो कातिल थे, जो हत्यारे थे, वो अलग-अलग जगह से निकल करके गए हैं। मैं यहाँ पे अगर पहले ये कार्ड अगर देखूं तो यहाँ पे ये जो तीर जा रहे हैं, आप ये देखिए तीर जा रहे हैं, नीचे की तरफ जा रहे हैं। तो मतलब अगर आप सोचिए ये बिल्डिंग है, ये जो क्रॉस का साइन है ये बिल्डिंग है, ये फर्स्ट फ्लोर है या सेकंड फ्लोर है, जैसे ये पूरी बिल्डिंग है, यहाँ से दो तीर नीचे जा रहे हैं। तो इससे ये समझ में आ रहा है मुझे कि कुछ जो, जो हत्यारे थे उनमें अगर चार पांच हत्यारे वो थे तो उनमें से दो ने तो वहां से जंप भी मारा हो सकता है कि जंप मारा हो, जंप भी मारा हो, ये भी हो सकता है कि नीचे कूद कर गए हों या फिर किसी रस्सी के सहारे से बालकनी से नीचे आए हों। और ये लोग अलग-अलग रास्तों से गए हैं, सारे लोग एक जगह से नहीं गए हैं, अलग-अलग रास्तों से ये लोग गए हैं। इसके बाद अगर मैं अगला कार्ड देखती हूँ तो आप यहाँ पे इस कार्ड को ध्यान से देखिए, ये जो यहाँ पर्सन है ये मुझे मुंबई पुलिस की ज्यादा इमेज लग रही है, बहुत क्लियर इमेज लग रही है मुंबई पुलिस की। और यहाँ पे अगर आप ये ब्लैक बर्ड देखें तो ऐसा लगता है कि अंडरवर्ल्ड के लोग इनके सर पे, इनके ऊपर कंट्रोल करके बैठे थे। और यहाँ पे ये यूनिकॉर्न, जो ये हॉर्स है यूनिकॉर्न, इसके सर पे पियर्स कर रहा है ये हॉर्न को, ये जनता थी, ये मीडिया थी जो लगातार पुलिस को क्वेश्चन कर रही थी। और यहाँ पे ये ब्लैक बर्ड जो है ये थी अंडरवर्ल्ड। तो कुल मिला के पुलिस जो थी वो पूरी तरीके से दोनों के चपेट में थी, लेकिन पुलिस किसका बात मान रही थी? पुलिस जनता की बात नहीं मान रही थी। यहाँ पे मुंबई पुलिस जो है, ये मुंबई पुलिस समझिए जनता की बात नहीं मान रही थी। हम लोग जरूर क्वेश्चन कर रहे थे, लेकिन सर पे कौन बैठा है इनके? देखो ईगल, यानी कि अंडरवर्ल्ड, यानी कि माफिया, यानी कि दुबई कनेक्शन। तो यहाँ से डायरेक्ट इनको आ रहा था, कमांड आ रहा था, और ये लोग उसे फॉलो कर रहे थे। और ये क्या कर रहे थे एग्जैक्टली, देखा आपने यहाँ पे ये एक मर्डरर है जिस जिस जिनको अपनी छत्र छाया में, ये जो इनका हाथ है ना इसके सर पे रखा हुआ है ना कि कुछ नहीं होगा, डोंट वरी, हम लोग हैं ना, हम लोग हैं ना, हम तो जनता को बेवकूफ बना के और तुमको यहाँ से निकाल के ले जाएंगे। तो जो मुंबई पुलिस की जो टीम थी उसको, उसने क्या किया है कि ये अपनी छत्र छाया में एक अपराधी को, एक या दो अपराधी जितने भी थे उनको अपनी छत्र छाया में अपनी वर्दी पहना के या जैसे भी करके वहां से निकाला है। अब इसका मतलब ये भी हो सकता है कि मुंबई पुलिस जो है उन्होंने कम से कम चार, चार क्रिमिनल्स को, क्योंकि ये चार नंबर कार्ड है, चार क्रिमिनल्स को ऐसे ही अपनी छत्र छाया में, जैसे आप देख रहे हैं ना इस पर्सन के सर पे हाथ रख दिया है, ऐसे ही चुपके से हमारी जनता की नजर से छुपा करके, इस हो, इस हॉर्स को नहीं पता है कि यहाँ पे इसने छुपा रखा है हत्यारे को। तो यहाँ जो मुंबई पुलिस है, ये ऑर्डर मिला जब इनको अंडरवर्ल्ड का माफिया का, तो इन्होंने ये इसको पर्सन के सर पे हाथ रखा और कहा कि हत्यारों डोंट वरी, हम तुम्हें यहाँ से निकाल के ले जाएंगे, किसी को पता भी नहीं चलेगा, और अपने ही पुलिस के वर्दी में, अपने ही कपड़ों में हम तुम्हें यहाँ से निकाल के ले जाएंगे। और सच में वाकई में हम लोगों को पता भी नहीं चला कि कब क्रिमिनल्स वहां से निकल गए, यानी कि मर्डरर्स उस वक्त वहां मौजूद थे और ये एज पर ऑर्डर इन्होंने उस, उसको अपनी छत्र छाया में निकाल के ले गए। तो ये एक तरीका इन्होंने किया है। चार मर्डरर्स को तो ये ऐसे ही ले गए हैं, चार हत्यारों को। और जैसा कि मैंने कहा अंडरवर्ल्ड का डायरेक्ट इसमें लिंक दिख रहा है, क्योंकि ये पूरा आप समझ लीजिए, जैसे दुबई कनेक्शन, जैसे अंडरवर्ल्ड के लोग जो हैं ये वही है। आप सोचिए डी कंपनी, दाऊद इब्राहिम और जो भी ये अंडरवर्ल्ड के लोग हैं, ये क्लियर वही दिख रहे हैं। आप इनकी ड्रेस देख लीजिए, जिस कंट्री में ये हैं, दुबई कनेक्शन भी अगर इनका है तो वहीं के ये लोग हैं। और वैसे ही इन्होंने वेशभूषा पहनी हुई है, कपड़े पहने हुए हैं और एक ऊंची चेयर पे पर्सन बैठा है, तो ये लिंक्स है। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ये सिर्फ दाऊद इब्राहिम या जो ये जितने भी अंडरवर्ल्ड के लोग हैं वो हैं, ये इन, इन लोगों से मेरा मतलब है जो भी, अगर आप महाराष्ट्र की गवर्नमेंट की बात करो तो उसमें जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं ये उनका भी इन्फ्लुएंस है, ठीक है, ये वो भी हो सकते हैं, दुबई के भी हो सकते हैं, अंडरवर्ल्ड के लोग भी हो सकते हैं इसमें, या फिर जो महाराष्ट्र की जो मिनिस्टर हैं वो भी हो सकते हैं, या फिर ये जो हमारे सुपरस्टार हैं बॉलीवुड के, जी हाँ सही पहचान लिया आपने, ये वो भी हो सकते हैं। तो कुल मिला के ये पावर में वो पर्सन है जो पावर में है, पावर में जो पर्सन है जिसकी चलती है, ये सब वैसे भी एक ही है। अगर आप अलग अलग फील्ड से भी इनके नाम ले रहे हो, लेकिन है तो ये सब एक ही ना। तो ये, ये सब लोग यहाँ पे मिले हुए हैं, इनके एज पर देम जो इन्होंने कहा, जो इन्होंने कहा वो इसने मुंबई पुलिस ने वही किया जो इनके ऑर्डर्स आए, इनके जो भी ऑर्डर्स आए वही इन्होंने किया। मैं आपको एक और रिजेम्बलेंस बताती हूँ। आप देखिए यहाँ पे काले रंग का एक, एक क्रीचर सा दिख रहा होगा आपको, ये देखिए इसके क्या कहते हैं, बर्ड है ये कोई, और इसके ये पर है, ठीक है, एक कोई पक्षी है उसके पर है, और आप सेम ऐसा ही बर्ड, कुछ कुछ ऐसा ही बर्ड इसके सर पे भी देख रहे हो।
देख रहे हैं आप? तो ये जो है ये पूरा का पूरा कंट्रोल था मुंबई पुलिस के ऊपर इन लोगों का, इन लोगों का पूरा कंट्रोल था। ये इनका ही नौकर है, ये जो पर्सन है ये इनका नौकर है, इनका दूत है। दूत होते हैं ना जो कि जाओ मैसेंजर होते हैं कि जाओ ये काम करके आओ, जाओ। अब जैसे इम्तियाज खत्री जो है स्पेशली, वो उसका भी यही काम है। यहाँ पे मुझे लगता है क्या पता ये इम्तियाज खत्री का इन्फ्लुएंस था इनके ऊपर, क्योंकि यहाँ पे आप देखिए उसका कनेक्शन है अंडरवर्ल्ड से, क्लियर अंडरवर्ल्ड से। तो यहाँ पे हो सकता है कि जैसे सर पे ये पक्षी बैठा हुआ है ये वही हो, और हो सकता है इम्तियाज खत्री भी उस वक्त वहां मौजूद हो, क्राइम सीन में मौजूद हो सकता है कि वो हो, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये बर्ड है और ये यहाँ पे है, ये यहाँ पे जाके सारी इंफॉर्मेशन देने वाला इंसान है और इसके डायरेक्ट लिंक्स थे इन लोगों से, तो इसकी ही पुलिस की छत्र छाया में इन सबको निकाला गया है बाहर। तो ये कार्ड्स तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए। फिर मैं आपको बताती हूँ एक और कार्ड जो काफी सिग्निफिकेंट है। ये मैंने वैसे तो पुलिस को ही रेफरेंस किया है, ये भी पुलिस की ही एनर्जी है, और पुलिस के अलावा ये कोई ऐसा पर्सन हो सकता है जिसने सारे हत्यारों को हेल्प करी है, सारे हत्यारों को हेल्प करी है उस घर से निकलने में। क्योंकि इस कार्ड को जब मैंने रिवर्स देखा, अगर आप रिवर्स देखें इस कार्ड को, तो यहाँ पे कोई कोई एक क्रीचर सा है, देखिए अलग एनर्जी है बेसिकली ये। अब ये किसी की भी एनर्जी हो सकती है। यहाँ पे एक हॉर्स भी मैंने देखा है, मैं आपको दिखाती हूँ। इधर अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे एक हॉर्स की आपको फेस दिखेगा। हॉर्स का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि एक जानवर है, हॉर्स है तो हॉर्स होगा, नहीं, इसका मतलब एक एनर्जी है। ऐसे लोग जो फुर्तीले थे, जो फटाफट आए और तेजी से आए और काम किए और चले गए, ये वो लोग हैं। साथ में ये जो एनर्जी है किसी क्रीचर की है, कोई जैसे डॉग जैसा कोई क्रीचर है। अगर उस वक्त फज वहां पे मौजूद था तो हो सकता है कि फज को ठिकाने लगाने का या फज को वहां से ले जाने का काम भी इस पर्सन ने किया हो। ये जो कोई भी पर्सन है, ये कुछ कोई कम उम्र का पर्सन है जिसकी एज ज्यादा नहीं है, दीपेश सावंत ये हो सकता है, क्योंकि उसी की एनर्जी मुझे लग रही है। तो इसने मुझे लगता है जैसे फज को अलग करना, ये काम सब इसी ने किए। फज को खाना देके तो किसी और जगह पे रख देना, या फिर जो भी लोग आए थे उनको, जैसे यहाँ हॉर्स की हॉर्स की एनर्जी है, तो ये बताता है कि वो जो लोग आए थे बहुत फुर्तीले थे, फटाफट आए फटाफट चले गए, और उनको हेल्प करी इसने, इसने ही उनको पूरे रास्ते बताए। हो सकता है बैक साइड से उनको, क्योंकि मैं ऑपोजिट में देख रही हूँ तो मुझे ये जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, मतलब ये यहाँ है और यहाँ पीछे की तरफ से ये लोग जा रहे हैं, तो ये हो सकता है कि बैक साइड में कोई दरवाजा हो, वहां से ये लोग गए हों। ये मैंने अपनी इनिशियल वीडियोज में भी बोला था, अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोज देखी होंगी कि मैंने बताया है उसमें कि बैक साइड में भी कोई डोर होगा, खुफिया दरवाजा होगा जहां से ये लोग निकले हैं, और ये हेल्प करिए, इस पर्सन ने पूरा रास्ता बताया है इनको, इस पर्सन ने ही पूरा रास्ता बताया है और शायद बैक साइड से, पिछली साइड से निकाला है इन सब लोगों को। तो मैं, जैसे कि मैंने शुरू में ही ये कार्ड एक्सप्लेन, ये वाला कार्ड एक्सप्लेन किया था बर्निंग टावर वाला, तो इसमें मैं दोबारा आना चाहूंगी। आप इस कार्ड को ध्यान से देखिए, यहाँ पे ये एंट्री है, एंट्री से भी फायर निकल रही है, ठीक है।
ये खिड़कियां हैं, खिड़कियों से भी फायर निकल रही है, यहाँ साइड से भी फायर है और छत से भी फायर है। इसका मतलब ये हुआ कि जो हत्यारे थे वो हर जगह से निकले हैं। और हत्यारे मतलब एक या दो हत्यारे नहीं थे, कम से कम पांच हत्यारे तो मिनिमम थे वहां पे। क्योंकि आप देखिए ना, यहाँ से अगर फ्रंट गेट से भी एक या दो हत्यारे पुलिस के साथ निकले हैं, उसके अलावा एक दो हत्यारे यहाँ से गए होंगे, ऊपर खिड़की से कूदे होंगे। जैसा कि मैंने आपको कहा कि जैसे ये यहाँ पे एरो है, एरो देखिए नीचे की तरफ जा रही है, शायद जैसे फर्स्ट फ्लोर पे से नीचे की तरफ कूदे हैं ये, तो ये लोग कूद के भी गए होंगे, कुछ कुछ लोग कूदे होंगे। ये देखिए एरो नीचे की तरफ जा रही है, तो हमें एनर्जी को समझना है। और इसमें तो देखिए हर जगह से फायर जा रही है, छत पे भी ये लोग गए होंगे, हंड्रेड परसेंट ये लोग छत पे भी गए होंगे, कुछ सामान छुपाया होगा या कुछ भी, या तो छत पे से ही एग्जिट किया होगा। तो यहाँ पे ये एनर्जी दिख रही है कि छत से भी ये लोग गए हैं, एंट्री गेट से भी गए हैं, शायद एग्जिट गेट अगर होगा तो एग्जिट गेट से भी निकले हैं, खिड़कियों से भी निकले हैं। मतलब ये इन लोगों ने अलग अलग जगह से ये लोग निकले हैं, ऐसा नहीं है कि एक जगह से पांच या छह लोग हत्यारे जो थे वो निकले हों, एक जगह से नहीं गए हैं। और फिर आता है ये जजमेंट कार्ड। जजमेंट कार्ड में आप देख लीजिए फादर और सन मुझे यहाँ दोबारा दिख रहे हैं। और ये इन लोगों ने फिर जजमेंट किया, इन लोगों ने डिसाइड किया कि किस समय ये खबर देनी है मीडिया में, किस समय बताना है कि हाँ सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या कर ली, ये खबर कब देनी है, जजमेंट कब शुरू करना है, कब शुरू करना है, कब मीडिया शुरू करेगी बोलना कि हाँ उन्होंने आत्महत्या कर ली। ये सब डिसाइड ये लोग कर रहे थे। इन्हें पहले ही खबर थी कि सुशांत सिंह राजपूत को मार दिया गया है, इनके इशारे पे ही ये सब हुआ है। लेकिन ये कब डिक्लेयर करना है, कब लोगों को बताना है, समय चलता रहेगा, कब ये खबर देनी है, ये डिसाइड भी ये दोनों ही कर रहे थे कि दोपहर में, दोपहर बाद ही ये खबर हमें देनी है, जिससे कि जो भी डेड बॉडीज थी या जो कुछ भी था उसको ये ठिकाने लगा सकें। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे कुछ एक क्रीचर बैठा हुआ है, तो हो सकता है उसको ठिकाने लगाने का ये लोग इंतजार कर रहे थे कि दोपहरी तक ये करके उसके बाद ही इन्होंने डिक्लेयर किया था। तो कुल मिला के जजमेंट कार्ड है और यहाँ पे ये दोनों हमें दिख ही गए। देखिए जब भी कोई ऐसी रीडिंग होती है वहां ये दोनों के दोनों मुझे दिख जाते हैं। कुल मिला के ये दो कार्ड्स ही अपने आप में पूरा आंसर दे रहे हैं कि कातिल जो थे वो हर जगह से निकल के गए हैं, अलग अलग गए हैं, एक साथ नहीं निकले हैं, अलग अलग गेट से, फ्रंट गेट से, एग्जिट गेट से, छत पे से, खिड़की पे से, हर जगह से वो लोग निकल कर गए हैं। उनको गाइड किया है इस पर्सन ने, इस पर्सन ने उन्हें गाइड किया है। दीपेश सावंत हो सकता है क्योंकि ये बहुत ही चाइल्डिश एनर्जी है और ऐसा आप देख रहे हैं, और इसने बैक बैक गेट से, बैक गेट से भी निकाला है इन लोगों को। और यहाँ से मुझे लगता है फज को भी इसने ही छुपाया है, फज को भी इसने ही हटाया था ताकि वो ये चीज बता ना सके या उस, उसको कुछ दिख ना सके, उसे पता ना चले। फज को हटाने वाला भी यही था। तो यहाँ पे ये क्लियर एनर्जी है।
तो चलिए मुझे यही जानना था कि किस तरीके से एग्जिट किया था इन लोगों ने। डेफिनेटली इन लोगों ने अलग अलग एग्जिट किया है, एक साथ एग्जिट नहीं किया है। पुलिस ने इनको पूरा हेल्प की है, पुलिस का पूरा सपोर्ट रहा। यहाँ देखिए इस पर्सन को यहाँ पे ये पुलिस छुपा रही है, पुलिस का पूरा सपोर्ट रहा क्योंकि अंडरवर्ल्ड अंडरवर्ल्ड ने बोला हुआ था, क्योंकि अंडरवर्ल्ड के अकॉर्डिंग ही यहाँ चीजें हो रही हैं। या फिर आप कह सकते हो जो महाराष्ट्र की जो करंट पॉलिटिकल सिस्टम है उन्होंने ये चीज बोली थी, या फिर जो फिल्म स्टार्स हैं, जो फेमस फिल्म स्टार्स हैं जिनका कनेक्शन डायरेक्ट है, उन लोगों ने ये कहा था। और कहा जाए तो तीनों एक ही हैं, वो एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं सारे के सारे। यहाँ पे अगर आप देखें तो ये एरो नीचे की तरफ जा रही है, यानी कि इन्होंने छलांग मार के भी नीचे उतरे हैं ये लोग। और ये जो पर्सन था, इस एक पर्सन ने, देखना आप जब भी इसका रिजल्ट आएगा केस का तो पता चलेगा कि इस पर्सन ने, किसी एक पर्सन ने, हो सकता है दीपेश सावंत हो ये, इसने ही हत्यारे जो थे उनको अलग अलग जगह से निकाला है, इसने हेल्प करी है उनको एग्जिट करने में। और फिर हत्यारे अपने आप अलग अलग जगह से इसकी मदद से निकल कर चले गए। और फिर उसके बाद इन्होंने डिसाइड किया, जो यहाँ के राजा और राजकुमार हैं, इन्होंने डिसाइड किया कब डिक्लेयर करना है कि सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड कर लिया है। तो दिन मतलब सूरज मतलब दिन के समय, दिन के समय डिसाइड करेंगे, थोड़ा दोपहर हो जाए तब ये चीज बताएंगे, तब डिक्लेयर करेंगे कि यहाँ पे जब तक इसकी बॉडी को या जो कुछ भी हमने क्राइम में जो भी सामान यहाँ पे है, देखिए आप यहाँ पे, यहाँ पे एक क्रीचर जरूर है, लेकिन उस क्रीचर के साथ एक व्हाइट कलर का, जैसे सर पे वो जज जो होते हैं वो व्हाइट कलर का सर पे एक पहन के रखते हैं ना, कुछ कुछ वैसा ही रखा हुआ है यहाँ पे। तो ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई सबूत हो या कुछ भी हो तो उसे छुपा देना है पहले। तो ये यहाँ पे देख रहा है कि कोई सबूत तो नहीं रह गया, इसको सबको हटाओ। जब ये सब हट जाएगा फिर जजमेंट शुरू होगा कि सुशांत सिंह ने सुसाइड कर लिया है। तो ये सबूत हटाने के लिए इन्हें समय चाहिए था, इसीलिए इन्होंने दोपहर का वेट किया, वरना उनकी हत्या तो ये लोग बहुत पहले ही कर चुके थे। तो चलिए यही मुझे जानना था। आपको पसंद आई मेरी वीडियो तो प्लीज सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। और ना मेरा एक बैकअप चैनल भी है, मैंने आपको शुरू में बताया, तो आप उसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, इसको सब्सक्राइब करके। और उसका नाम है N as N Neelam, T as N Thakur three six nine, N T three six nine, ऐसा छोटा सा नाम है। मैं उसका नाम लिखूंगी, आप प्लीज जाके सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि वो मेरा बैकअप चैनल है। और अगर कभी मेरे को प्रॉब्लम हुई वीडियो अपलोड करने में इस चैनल पे, तो एटलीस्ट मैं उस पर करूंगी, तो वहां आप मुझे देख सकते हैं, ठीक है। So thank you so much for watching me. और अगर आपको कोई पर्सनल रीडिंग चाहिए तो आप मुझे WatsApp कर सकते हैं। मेरा जो कस्टमर सर्विस नंबर है वो है nine eight nine nine triple zero three double six, ठीक है। तो thank you so much for watching me and take care and all the best. Bye now.